अंतिम इच्छा समय के साथ साथ राजा कृष्ण देवराई की माता बहुत बृद्ध हो गई थी। एक बार वे बहुत पिमार पड़ गई। उन्हें लगा कि अब वे शिग्र ही मर जाएंगी। उन्हें आम से बहुत प्यार था। इसलिए वे जीवन के अंतिम दिनों में वे आम दान करना चाहते थी। सो उन्होंने राजा से ब्रामनों को आम को दान करने की इच्छा प्रकट की। वे समझते थे इस प्रकार दान करने से उन्हें स्वर्ग की प्राप्ती होगी। सो कुछ दिनों बाद राजा की माता अपनी अंतिम इच्छा के पूर्ति किये बिनाहे मृत्यू को प्राप्त हो गई। उनकी मृत्यू के बाद राजा ने सभी विद्वान ब्राह्मनों को बुलाया और अपनी मा की अंतिम अपूर्ण इच्छा के बारे में बताया। कुछ देर तक चुप रहने के पसचाद ब्रहामन बोले, ये तो बहुत ही बुरा हुआ महाराज, अंतिम इच्छा के पूरा ना होने की दशा में तो उन्हें मुक्ती ही नहीं मिल सकती, वे प्रेतियोनी में भटकती रहेंगे, महाराज आपको उनकी आत्मा की शांति का उपा पुन्य तिथी पर सोने के आमों का दान करना पड़ेगा, अदह राजा ने मा की पुन्य तिथी पर कुछ ब्रहामनों को बोजन के लिए बुलाया, और प्रतीक को सोने से बने आम दान में दिये, जब तेनाली राम को ये पता चला, तो वे तुरंत समझ गया, ब्रहामन लो दिखा था, तेनाली राम भी अपनी माता की पुन्य तिथी पर दान करना चाहता है, क्योंकि बे भी अपनी एक अधुरी इच्छा लेकर मरी थी, जब से उसे पता चला कि उसकी मा की अंतिम इच्छा पूरी ना होने के कारण प्रेत योनी में भटक रही होंगी, वे बहुत ही दुखी है, और चाहता है कि जल्दी से उसकी मा की आत्मा को शांती मिले, बरहमनों ने सोचा कि तेनाली राम के घर से भी बहुत अधिक दान मिलेगा, क्योंकि बे शाही बिदुशक है, सभी बरहमन निस चित दिन तेनाली राम के घर पहुंच गए, बरहमनों को स्वाद पूछने पर तेनादीराम बोला मेरी माँ फोडों के दर्द से परिशान थी मृत्यू के समय उन्हें बहुत तीस दर्द हो रहा था इस से पहले कि मैं गरम सलाखों से उनकी सिकाई करता वे मर चुकी थी अब उनकी आत्मा की शान्ती के लिए मुझे आपके साथ वैसा ही करना पड़ेगा जैसा कि उसकी अंतिम इच्छा थी ये सुनकर ब्रहमन बुखला गए वे वहां से तुरंट चले जाना चाहते थे वे गुसे से तेनादीराम से बोले कि हमें गरम सलाखों से दागने पर तुम्हारी मा की आत्मा को शान्ती मिलेगी नहीं महाश्य मैं जूट नह यदि सोने के आम दान करने से महाराज की मा की आत्मा को स्वर्ग में शान्ती मिल सकती है तो मैं अपने मा की अंतिम इच्छा क्यों नहीं पूरी कर सकता ये सुनते ही सभी ब्रहमन समझ गए कि तेनादीराम क्या कहना चाहता है वे बोले तेनादीराम हमें अक्षमा करो हम व में जाने दो तेनाली राम ने सोने के आम लेकर ब्राहमनों को जाने दिया परंतु एक लालची ब्राहमन ने सारी बात राजा को जाकर बता दी यह सुनकर राजा करोथित हो गए और उन्होंने तेनाली राम को बुलाया वे बोले तेनाली राम यदि तुम्हें सोने के आम चा रहा था यदि भे आपकी मा की पुन्यतिती पर सोने के आम गरहन कर सकते हैं, तो मेरी मा की पुन्यतिती पर लोहे की गर्म सलाखें क्यों नहीं झेल सकते? राजाते नालेराम की बातों का अर्थ समझ गए उन्होंने ब्रामनों को बुलाया और उन्हें भविश्य में लालस त्यागने को कहा